Hello students, so today we are here with our next question. So आज हमें ना इम्प्लीमेंट करना है क्यू को, किससे? Linked List को यूज़ करके क्यू को इम्प्लीमेंट करना है। तो बेसिकली क्यू क्या होता है सबसे पहले तो वो समझ लेते हैं। Queue is a data structure जो हमें फीफो होता है, जो बेसिकली फीफो प्रिंसिपल पे वर्क करता है। फीफो क्या होता है? फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आया वो पहले गया। मतलब कि जैसे एक बैंक की लाइन होती है तो उसमें क्या होता है, जो पहले आएगा उसके पहले उसका पहले काम होगा। तो कुछ इस टाइप से हमारा एक डेटा स्ट्रक्चर होता है क्यू भी। लेट्स से हमारे पास क्यू है, क्यू को कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करा जाता है। लेट्स से इसमें किसी ने डेटा डाला टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, तो पहले टेन आएगा, फिर ट्वेंटी आएगा, फिर थर्टी आएगा एंड फिर फोर्टी आएगा। अब क्या होता है देखो, अब होता कुछ ऐसा है कि जो हमारा क्यू होता है बेसिकली उससे जब रिमूव होगा तो वो कैसे होगा, पहले टेन रिमूव होगा क्योंकि सबसे पहले वही आया था, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आया वो पहले जाएगा, फिर ट्वेंटी रिमूव होगा, फिर थर्टी रिमूव होगा, फिर फोर्टी रिमूव होगा। कुछ इस तरीके से हमारा हमारा डेटा स्ट्रक्चर चलता है फीफो। अब हमें इसको Linked List से इंप्लीमेंट करना है, ठीक है। तो अब हमें इसको Linked List से इंप्लीमेंट करना है। एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं, हमने क्यू समझ लिया और ये भी समझ लिया कि क्यू को इंप्लीमेंट करना है। अब इसमें भी वो सेम केसेस है, अगर हमने एम्प्टी क्यू से किसी ने निकालने की कोशिश करी तो इसका मतलब हमें क्या रिटर्न करना है, माइनस वन। इसमें हमें दो फंक्शंस इंप्लीमेंट करने हैं, एक पुश एक पॉप। पुश का मतलब एलिमेंट डालना क्यू के अंदर, पॉप का मतलब एलिमेंट निकालना, ठीक है। तो किस तरीके से करेंगे वो चीज़ समझते हैं। ये भी काफ़ी एक ईजी क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये हमारे इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से काफ़ी रहता है, ठीक है। अब देखो हमारे पास लेट्स अज्यूम कि एक क्यू है। अब मैं एक, एक जगह तो क्यू दिखाऊंगा, एक जगह Linked List से इंप्लीमेंट करते हुए क्यू दिखाऊंगा आपको, ठीक है। मैंने बोला Linked List से इंप्लीमेंट करके हम क्यू दिखाएंगे आपको। देखो सबसे पहले क्या होगा कि अगर लेट्स से हमारे पास कुछ डेटा आया, पुश करा किसी ने, पुश फंक्शन को कॉल करा, टेन को पुश करा, तो नॉर्मली इसमें टेन पुश हो जाना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, एक नोड बनाएंगे। अब ना यहाँ पर हमें दो पॉइंटर्स की जरूरत पड़ेगी, एक फ्रंट और एक रियर। फ्रंट मतलब आगे वाला, रियर मतलब पीछे वाला। तो हमने क्या बोला, अभी के लिए हमारा फ्रंट भी नल पर है और हमारा रियर भी नल पर है इनिशियली। तो इसका मतलब जब ये दोनों नल पर है, इसका मतलब क्या है कि अभी क्यू हमारी एम्प्टी है। तो अगर हमारा पुश, अभी हमारा अगर मान लो लेट्स से किसी ने पुश को कॉल करा, तो अगर हमारा फ्रंट और रियर नल पर है, इसका मतलब अभी स्टैक या हमारी क्यू, क्यू जो है वो अभी एम्प्टी है। एम्प्टी का मतलब कि अभी हमने अगर लेट्स से इसमें टेन डाला अगर इस नोड में, तो हमें फ्रंट और रियर बिल्कुल सेम रखना है। अभी हमारा फ्रंट और रियर दोनों एक ही हो जाएंगे, ये दो, दोनों पॉइंटर्स एक ही जगह पर हो जाएंगे। तो ten as it is insert हो गया। अब हमें क्या करना है, लेट्स से किसी ने कॉल करा पुश फंक्शन को दोबारा से and he wants to insert twenty. अब उसने ट्वेंटी इंसर्ट करने के लिए बोला तो ट्वेंटी इंसर्ट कर दिया। ट्वेंटी इंसर्ट क्यू में तो डायरेक्ट हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर एक और नोड बनानी है, उसमें ट्वेंटी इंसर्ट करना है। ट्वेंटी इंसर्ट करने के बाद मैं बोलता हूँ कि अगर, अगर हमारा फ्रंट नल नहीं है, इसका मतलब कोई ना कोई नोड तो थी, तो मैं बोलता हूँ कि फ्रंट और रियर, तो इसका मतलब जो रियर है उसके नेक्स्ट से कनेक्ट कर दो जो नई नोड बनी है, ये जो नई नोड बनी है उसके कनेक्ट कर दो और उस नोड को ही रियर बना दो। फ्रंट उसी जगह पे रहेगा लेकिन रियर चेंज हो जाएगा हमारा, मतलब लास्ट वाला पॉइंट चेंज हो जाएगा।
उसके बाद लेट्स से समवन कॉल्स कि पुश थर्टी कर दो, थर्टी पुश कर देते हैं। तो हमें सबसे पहले तो एक नोड बनानी है। देखो क्यू में तो डायरेक्ट हो जाएगा, हमने एक और नोड बनाई। अब मैं दोबारा से बोलता हूँ, देखो सबसे पहले क्या होगा, रियर डॉट नेक्स्ट, रियर का नेक्स्ट किससे कनेक्ट कर दो, नोड से, जो नई नोड आपने बनाई है, मतलब अब नई नोड ये है, तो मैंने बोला एन से कनेक्ट कर दो। उसके बाद एन इक्वल्स टू रियर कर दो। ये दो स्टेप्स मुझे दिख रहे हैं। तो सबसे पहले रियर का नेक्स्ट किससे कनेक्ट कर दो, नोड से कनेक्ट कर दो। उसके बाद रियर को यहाँ डाल दो, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से यहाँ पे कनेक्शन बन जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से अब, अब लेट्स अज्यूम, लेट्स अज्यूम कि किसी ने पॉप को कॉल कर दिया। पॉप का मतलब, पॉप का मतलब क्या है कि रिमूव करना है, तो क्यू से तो डायरेक्ट रिमूव हो जाएगा टेन, बट यहाँ से कैसे करेंगे, तो हमें यहाँ पर इसी वजह से दो पॉइंटर्स की नीड थी, फ्रंट और रियर, क्योंकि हमें आगे से रिमूव करना है। आगे से रिमूव करना है टेन, टेन रिमूव कैसे होगा कि हम सबसे पहले तो इसका डेटा स्टोर कर लेंगे, तो टेन स्टोर करा, उसके बाद फ्रंट को फ्रंट डॉट नेक्स्ट पे पहुंचा दिया, फ्रंट को फ्रंट डॉट नेक्स्ट पे पहुंचा दिया, तो फ्रंट यहाँ पर आ गया। और अब क्या होगा, इसको कौन ले जाएगा, गार्बेज कलेक्टर ले जाएगा, क्योंकि इस तक हम पहुंच नहीं सकते, ठीक है। तो इसको कौन ले जाएगा, ये ले जाएगा। अब दोबारा से लेट्स से किसी ने पॉप को कॉल कर दिया, फिर से पॉप को कॉल कर दिया गया है, तो अब क्या होगा, फिर से फ्रंट को इसका डेटा स्टोर कर लिया जाएगा ट्वेंटी, और फ्रंट को फिर से आगे बढ़ा दिया जाएगा। कुछ इस तरीके से हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो करेंगे कैसे इसको, चलो देखते हैं। सबसे पहले हम पुश फंक्शन को इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। अगर हमें पुश फंक्शन को इंप्लीमेंट करना है, मतलब कोई डेटा ऐड करना है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर ना हमें क्यू नोड दे रखा है। जैसे पिछले क्वेश्चन में हमारे पास स्टैक नोड था, अब हमें क्यू नोड दे रखा है। क्यू बेसिकली नोड की क्लास है जो हम किसी भी नाम से बना सकते हैं, तो इन्होंने क्यू नोड नाम से बना रखा है। सबसे पहले तो अगर पुश करना है तो ऑब्वियसली हमें एक नोड बनाना पड़ेगा, तो सबसे पहले तो एक नोड बना लेते हैं, queue node, queue node N equals to new queue node, और उसके अंदर डेटा डाल देते हैं ए, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से मैंने डेटा डाल दिया। अब मैंने बोला इफ, हमने जो पहला केस डिस्कस करा था, if front equals to equals to null, हम कोई भी एक चेक कर सकते हैं, फ्रंट नल है या रियर नल है, कुछ भी। तो फ्रंट अगर नल है इसका मतलब Linked List इज एम्प्टी, इसका मतलब क्या है, ओ sorry queue is empty, link list नहीं, क्यू से इंप्लीमेंट कर रहे हैं, है तो queue, Q U E U E, Q E U E, ठीक है, Q U Q U, queue is empty हो जाता है कभी कभार, ठीक है। तो अगर ऐसा है तो हम क्या बोलेंगे कि अभी हमारा फ्रंट और रियर दोनों सेम जगह पर है, तो मैंने बोला front equals to N and rear is also equals to N, तो मैंने दोनों को कहाँ पे डाल दिया, एन पे डाल दिया। इसका मतलब फर्स्ट नोड तो ऐड कर चुके हैं। एल्स, एल्स केस क्या होगा, एल्स केस में मैंने बताया था आपको। अब हमें क्या करना है, रियर से बात करनी है। तो मैंने सबसे पहले बोला rear dot next, rear dot next equals to N, rear के नेक्स्ट पे क्या डाल दीजिए, एन डाल दीजिए, एंड रियर पे जो टर्म है उसको बोल दीजिए एन बोल दीजिए, rear dot next equals to N, और रियर, रियर को क्या बोल दीजिए आप, एन का एड्रेस ले लीजिए, मतलब रियर को आगे भी बढ़ा दें हमने, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से ये वाला फंक्शन तो हो गया। अब बात आती है पॉप करने की। अब देखो पॉप करना बहुत आसान था, बट वही वाला पहला केस, अगर Linked List एम्प्टी हुई तो हमें माइनस वन करना है, तो मैंने बोला if front equals to equals to null, अगर फ्रंट नल है तो रिटर्न कर दीजिए आप माइनस वन को। फ्रंट नल का मतलब linked list is empty, sorry queue is empty, queue empty है इसका मतलब। एल्स केस, एल्स केस का मतलब क्या है, सबसे पहले मैं डेटा स्टोर करूंगा, data equals to front dot data. देखो फ्रंट वाला डेटा ही हमें रिमूव करना था, तो पहले मैंने उसका डेटा स्टोर करा, उसके बाद मैंने बोला front equals to front dot next, front dot next बोल दिया। यहाँ से रिटर्न कर दूंगा मैं क्या, डेटा, यहाँ से रिटर्न कर दूंगा मैं डेटा। तो कुछ इस टाइप से मैंने करा। अब इसको रन करके देखते हैं एक बार प्रोग्राम को। I hope this is very much correct. फिर इसका ड्राई रन भी कर लेंगे, सबमिट करते हैं, ठीक है। तो ये भी सबमिट हो गया है, ठीक है। काफ़ी इजी क्वेश्चन था, ऐसा कुछ नहीं है, बट इसका ड्राई रन कर लेते हैं, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, देखो let's say किसी ने कॉल करा सबसे पहले पुश फंक्शन को। आ, इससे पहले मैं बना लेता हूँ एक front and rear variable equals to null है, रियर भी नल है, रियर भी नल है। अब मैंने बोला सबसे पहले पुश फंक्शन को किसी ने कॉल करा and he wants to push let's say ten, वो टेन पुश करना चाहता है। तो सबसे पहले आते ही देखो नोड बनेगी, नोड बनाया हमने, उसमें टेन डाल दिया। अभी क्या था, फ्रंट भी नल है, फ्रंट नल है, तो इसने क्या बोला फ्रंट और रियर को दोनों को एंड कर दो, तो ये फ्रंट बन गया, रियर बन गया, बिल्कुल सही। तो कुछ इस टाइप से। अब किसी ने कॉल करा पुश कॉल कर दो विद डेटा ट्वेंटी, कुछ ये बोला पुश कॉल कर दो विद डेटा ट्वेंटी, तो हमने डेटा यहाँ पे डाला ट्वेंटी, नोड बनाई सबसे पहले तो आते ही नोड बनाई। उसके बाद देखा फ्रंट नल है, नहीं है, फ्रंट नल है, तो रियर का नेक्स्ट, रियर का नेक्स्ट किससे कनेक्ट कर दो, नोड से, ये जो एन नोड था इसको कनेक्ट कर दो, और रियर इक्वल्स टू एन, तो रियर यहाँ से उठ के अब कहाँ चला गया, यहाँ चला गया। उसके बाद दोबारा से पुश थर्टी, तो हमने डेटा डाला थर्टी, थर्टी डालने के बाद क्या हुआ, देखो थर्टी डालने के बाद क्या हुआ, दोबारा से फ्रंट नल नहीं है तो रियर डॉट नेक्स्ट, इसका नेक्स्ट हमारे किससे कनेक्ट कर दो, नोड से, जो नई नोड बनी है, तो नई नोड से एन से कनेक्ट करा और रियर को एन पे डाल दिया, कुछ इस तरीके से। अब हमने ये तो कर लिया, अब पॉप को समझते हैं। देखो पॉप, मैंने कहा पॉप करो, अब देखो पॉप में कोई डेटा तो जा नहीं रहा, अब फ्रंट नल है, नहीं है नल। उसके बाद इन्होंने बोला डेटा स्टोर करो, सबसे पहले फ्रंट का टेन, टेन डेटा स्टोर कर लिया मैंने अपने पास, फ्रंट को फ्रंट डॉट नेक्स्ट पे, फ्रंट को यहाँ से उठा के यहाँ डाल दो और इसके बाद रिटर्न कर दो डेटा, तो टेन को हमने रिटर्न कर दिया। उसके बाद दोबारा से लेट्स से किसी ने पॉप को कॉल करा, पॉप को कॉल करने के बाद फ्रंट नल है, नहीं है, तो डेटा निकालो। सबसे पहले ट्वेंटी को निकाला हमने, ट्वेंटी डेटा स्टोर करा अपने पास डेटा वेरिएबल में, ये डेटा वेरिएबल में स्टोर्ड है, और front equals to front dot next, front को हमने यहाँ डाल दिया।
और फिर रिटर्न डेटा। तो कुछ इस टाइप से हमने इम्प्लीमेंट करा अपने क्यू को with the help of link list. I hope आपको सबको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अच्छा, मेरे साथ साथ कौन कौन ड्राई रन करता है प्लीज़ एक बार कमेंट्स में लिख देना, और आपको ड्राई रन पसंद आता है कि नहीं ये भी कमेंट्स में लिख देना, ठीक है। वैसे आपको ड्राई रन करना चाहिए मेरे साथ साथ जैसे मैं करता हूँ, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बनती है और इससे नए क्वेश्चंस करने के लिए जनरेट होता है, मतलब माइंडसेट बनता है, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और ऐसे ऑसम कंटेंट के लिए हमारे चैनल्स पे बहुत सारी प्लेलिस्ट है तो उसको आप भी आप देख सकते हैं। Thank you.